पूर्व मंत्री आजम खान की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही हैं। एक बार फिर आजम खान को हेट स्पीच मामले में हाई कोर्ट से बड़ा झटका लगा है। मामले में बरी के आदेश पर स्टे लगा दिया गया है। हेट स्पीच मामले में हाई कोर्ट ने राज्य सरकार की याचिका को स्वीकार किया है और निचली अदालत के आदेश पर रोक लगा दी है। आपको बता दें कि रामपुर की MP-MLA court ने मामले में बरी का आदेश दिया था। मामले में अब अगली सुनवाई 27 सितंबर को होगी। हेट स्पीच मामले में भाजपा विधायक आकाश सक्सेना ने आजम खान के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई थी, जिसके बाद आजम खान को 27 अक्टूबर 2022 को 3 साल की सजा सुनाई गई थी, जिसके बाद आजम खान को विधायकी से भी हाथ धोना पड़ा था। फिर आजम खान की अपील के बाद उन्हें 24 मई 2023 को MP-MLA court ने दोष मुक्त करार दिया था। हाईकोर्ट ने मामले में स्टे के साथ आरोपियों को नोटिस भी जारी किया है और साथ ही निचली अदालत से मामले में रिकॉर्ड मांगा है। आपको बता दें, आजम खान ने 2019 लोकसभा चुनाव के दौरान भाषण में भड़काऊ टिप्पणी की थी, लेकिन अब हाईकोर्ट के इस फैसले के बाद आजम खान की फिर से आफत बढ़ गई है। अब मामले की अगली सुनवाई पर सबकी नजर रहेगी।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।